Hello students, good afternoon all of you. मेरे साथ जो स्टूडेंट जुड़ चुके हैं आज की इस क्लास में वो हैं मिस्टर महेश सुथार, अंकित राज, निशा सुथार, नेहल सॉरी नेपाल नेपाल सोलंकी, ऋतिक चौरसिया और जितेंद्र सिंह, विवेक शर्मा, प्रियांशी, अंतिमा, नमन, कृष्ण कृष्णकांत, साक्षी, लवकेश, I think हाँ जी Lavkesh, mister study boy, Simran Khan, Ashok Parik. तो स्टूडेंट्स आप सभी का हार्दिक स्वागत, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन आज की इस क्लास में। और हमारी जो क्लास है वो है 12th board के साथ में CUET की तैयारी 2024 के लिए आप सभी विद्यार्थियों को। और इस सीरीज़ में हम लोग आज जिस चैप्टर पर चर्चा कर रहे हैं उसका नाम है International Organisation, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय संगठन। पिछली क्लास में हम लोग अंतर्राष्ट्रीय संगठन में काफ़ी कुछ चर्चा कर चुके हैं। आपको ये बताया गया था कि अंतर्राष्ट्रीय संगठन के रूप में यूएनओ की स्थापना जो की गई थी वो विश्व शांति के उद्देश्य से की गई थी। यूएनओ एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन के रूप में इसलिए जाना जाता है क्योंकि इसमें लगभग विश्व के सभी देशों का प्रतिनिधित्व है। वर्तमान समय में एक सौ तिरानवे देश हैं जो कि संयुक्त राष्ट्र संघ में प्रतिनिधित्व प्रदान कर रहे हैं। इस दृष्टिकोण से विश्व की सभी समस्याओं का समाधान करना कहीं ना कहीं संयुक्त राष्ट्र संघ या फिर यूएनओ की एक रेस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है, उसका एक दायित्व बन जाता है। और हमने देखा है कि इसने सफलतापूर्वक अपने काफ़ी उद्देश्यों को पूरा किया है। अगर हम बात करें कुछ देशों के अंदर गृह युद्ध, जिसको सिविल वॉर कहा जाता है, अगर वो हुए हैं तो वहां पर भी संयुक्त राष्ट्र संघ ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इसके अलावा अगर दो देशों के बीच में युद्ध हुआ है तो उनको रोकने में इसकी भूमिका अहम रही है। आपको ध्यान होगा कि भारत और पाकिस्तान के बीच में जब 1948 को उन्नीस सौ अड़तालीस में जब कश्मीर को लेकर के वॉर हुआ था, उस समय संयुक्त राष्ट्र संघ ने हस्तक्षेप करते हुए, इंटरफेयर करते हुए इस युद्ध को रोकने का आदेश दिया था। ठीक ऐसा ही 1965 में भारत पाक युद्ध के समय भी हुआ था, 1971 भारत पाक युद्ध के समय भी हुआ था। ठीक इसी प्रकार से अगर कोई देश अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का उल्लंघन करता है तो वहां पर भी संयुक्त राष्ट्र संघ की भूमिका अहम हो जाती है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो वैश्विक महामारियां जन्म लेती है, हाल ही में आप सभी जानते हैं कि एक बहुत बड़ी महामारी कोविड नाइन्टीन के रूप में आई थी, तो वहां पर भी इसकी भूमिका बहुत अहम थी उस बीमारी से निपटने के लिए।
इतना ही नहीं बल्कि शांति काल में भी संयुक्त राष्ट्र संघ की भूमिका बहुत अहम होती है। शांति काल में शिक्षा को शिक्षा को उन्नत करना है, कमजोर व गरीब देश है उनकी अर्थव्यवस्था को सुधारना है, इस सब में भी इसकी भूमिका अहम रही है। सामाजिक क्षेत्र में जैसे कि रंग भेद की नीति है, मानवाधिकार है, महिलाओं के साथ जो भेदभाव किया जाता है, इनके खिलाफ भी समय समय पर संयुक्त राष्ट्र संघ के अलग अलग अंगों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। तो हम इसी सीरीज में आज की इस क्लास के अंतर्गत पिछली बार जो हमने संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रमुख अंगों की चर्चा की थी उनसे संबंधित ही कुछ महत्वपूर्ण बातें और है जिनको मैं लेकर के आया हूं। पहले हम उस पर चर्चा करेंगे, फिर हम आगे कंटिन्यूअस करेंगे। आप सभी स्टूडेंट चूंकि पिछली क्लास में भी थे, जहां तक मेरा ख्याल है, तो आप लोगों को ध्यान होगा कि हमने पिछली क्लास में संयुक्त राष्ट्र संघ के जो ऑर्गन्स होते हैं, जो उनके अंग होते हैं, उन पर चर्चा की थी, जिसमें हमने संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा, संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद, सेक्रेटरिएट यानी कि सचिवालय, इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक और सामाजिक परिषद जो है हमने उस पर भी चर्चा की थी, यानी कि इकोनॉमिक और सोशल काउंसिल जिसको हम कहते हैं, न्यासिता परिषद ट्रस्टीशिप काउंसिल जिसको कहा जाता है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, इन सभी पर हमारी चर्चा हुई थी। और आज मैं इन्हीं से संबंधित कुछ और बातें हैं, एक बार वहां से स्टार्ट करूंगा फिर हम आगे बढ़ेंगे। बिल्कुल राजनंदिनी जी, बिल्कुल बिल्कुल हमारी पोल की क्लास होगी आज, बिल्कुल आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। पिछली बार आप थे इसलिए आपको ध्यान है कि मैंने पोल की बात की थी। अच्छा जी, मिस्टर भगवानाराम पूनिया जी, आप कह रहे हैं राजस्थान यूनिवर्सिटी में एडमिशन हो गया है, बधाई हो आपको। आप राजस्थान यूनिवर्सिटी से अपनी ग्रेजुएशन की पढ़ाई करने जा रहे हैं। आप हमारे पुराने विद्यार्थी हैं, पिछली बार आपने ट्वेल्थ क्लास हमारे ऐप के माध्यम से जुड़ करके आपने की थी, तो कॉन्ग्रेचुलेशन। चलिए स्टूडेंट्स, तो बढ़ाते हैं हमारी आज की इस क्लास को, और इसमें हम देखिए चर्चा कहाँ से स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज की इस क्लास में हम चर्चा स्टार्ट करेंगे। देखिए ये एक बार मैं वापस आपको यहाँ पर सूक्ष्म तौर पर बता रहा हूं, शॉर्ट में बता रहा हूं। देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ की संरचना की बात पिछली क्लास में की थी, याद आ रहा होगा आपको, जिसमें आप कौन कौन से अंगों की यहाँ पर चर्चा करेंगे। हम इसमें बात करेंगे आम सभा, जिसको हम क्या कहते हैं, जनरल असेंबली। इसके अलावा सुरक्षा परिषद यूएनएससी कहा जाता है, सचिवालय सेक्रेटरिएट कहा जाता है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जिसको कहते हैं, आर्थिक और सामाजिक परिषद इकोनॉमिक और सोशल काउंसिल जिसको कहते हैं, और न्यासिता परिषद जिसको ट्रस्टीशिप काउंसिल कहा जाता है। देखिए स्टूडेंट्स, ये जो इसका अंग है वो एकमात्र ऐसा अंग है जो वर्तमान समय में समाप्त हो चुका है, यानी कि अब ये अंग काम नहीं कर रहा है। क्या आप में से कोई बता सकता है इस अंग ने काम करना कब बंद किया था? क्योंकि मैंने पिछली क्लास में आपको बता रखा है, इसलिए आपको पता होगा कि जो इंटरनेशनल सॉरी न्यासिता परिषद जो है, जिसे हम ट्रस्टीशिप काउंसिल कहकर पुकारते हैं, कब समाप्त किया गया इसको?
कौन से वर्ष समाप्त किया गया? जल्दी से अपना उत्तर लिख करके बताइए। और यहाँ पर मैंने आपको एक नक्शे के अंदर बताया था कि जो इसका लोगो है यूएनओ का, आजकल पता है क्वेश्चंस जो है वो आपको CUET में जो लोगोज है अलग-अलग अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के, उनके संबंध में भी क्वेश्चन पूछते हैं। इसलिए आप चूंकि CUET की तैयारी कर रहे हैं और ये क्लास CUET की रिगार्डिंग है, हाँ जी, एक नवंबर उन्नीस सौ चौरासी अंतिमा पारिक आपने बताया है, एक नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे, नॉट चौरासी, मेरे ही मुंह से गलत निकला था, यानी कि फर्स्ट नवंबर 1994 को ये जो हमारा यहाँ जो अंक दिखाई दे रहा है इसको खत्म कर दिया गया था, एक नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को, फर्स्ट ऑफ नवंबर 1994 को न्यासिता परिषद जो है उसे खत्म कर दिया गया था। और जो अंतिम संरक्षित, हाँ जी बिल्कुल राजनंदिनी आपने ठीक लिखा है, पलाऊ, अंतिम जो संरक्षित इसके अंतर्गत जो राष्ट्र था वो था पलाऊ। जैसे ही उसको आज़ादी दी गई एक नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को इसे समाप्त कर दिया गया था। तो यहाँ जो मैंने आपको बताया था कि ये जो इसका लोगो है, CUET में आजकल लोगो से रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछे जा रहे हैं। कुछ इंपॉर्टेंट चित्र जो होते हैं जिनको हम ड्राइंग्स कह सकते हैं, उनके रिगार्डिंग भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। जैसा कि अभी जो CUET का एग्जाम हुआ था, उसी CUET के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था और वो क्वेश्चन था ईयू पर, यानी कि यूरोपियन यूनियन। यूरोपियन यूनियन जो कि आपके कोर्स का एक पार्ट है, तो उसी का जो मैप है, उसी का जो झंडा है, उसको दिया गया था, फ्लैग को दिया गया था और उससे रिलेटेड तीन क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो यहाँ आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। मैंने पिछली बार बताया भी था कि ये जो आप लोगो देख रहे हैं ये किसका है, ये है यूएनओ का, यानी कि ये है संयुक्त राष्ट्र संघ का। इस लोगो के अंदर ये आप देख रहे हैं बीच में जो है वो पूरा वर्ल्ड मैप दिया गया है और साइड में जो है ये जैतून की पत्तियां यहाँ पर दी गई है। पिछली क्लास में हम इस पर चर्चा कर चुके हैं। बिल्कुल, तो हम आगे की चर्चा जो आज स्टार्ट कर रहे हैं, मैंने आपको बताया कि वैसे तो हम इसके जितने भी ऑर्गन्स हैं, जितने भी इसके अंग हैं, उन पर बात कर चुके हैं, लेकिन आज कुछ और बातें जो पिछली बार अधूरी रह गई थी हम उसको एक बार यहाँ पर लेना चाहेंगे। देखिए, जनरल असेंबली जो है, यानी कि आम सभा जिसको हम कहते हैं, जनरल असेंबली, शॉर्ट में इसको जीए कहकर पुकारा जाता है, जीए जनरल असेंबली। इसका काम क्या है? विचार विमर्श करना, नीति निर्धारित करना। पिछली बार भी आपको बताया था कि ये डिस्कस करती है, ये पॉलिसी मेकिंग यानी कि पॉलिसी बनाना इसका काम है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जितनी भी समस्याएं हैं उन समस्याओं का समाधान कैसे किया जाए, जो भी प्रॉब्लम्स है, जो इंटरनेशनल इश्यूज हैं, उनको किस तरह से खत्म किया जाए, उनका समाधान कैसे ढूंढा जाए, इस पर ये बातचीत करती है। यानी इस अंग का काम है बातचीत करना, विचार विमर्श करना। और हम इसे क्या कह करके पुकारते हैं, हम इसे क्या कहकर पुकारते हैं? ब्रेन, मस्तिष्क कहकर पुकारते हैं। याद होगा आपको मस्तिष्क क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये विचार विमर्श करने का काम करती है, चिंतन करने का काम करती है। इसके सदस्य कितने हैं? इसके सदस्य है एक सौ तिरानवे, one hundred and ninety three members हैं। और देखिए यहां पर जो आप सार्वभौमिक प्रतिनिधित्व देख रहे हैं, इसका मतलब क्या है? सार्वभौमिक प्रतिनिधित्व मतलब पूरी दुनिया को ये रिप्रेजेंट करता है। ये अंग जो है वो पूरी दुनिया को रिप्रेजेंट करता है। इसका मतलब जितने यूएनओ के सदस्य हैं वो सभी सदस्य इसके भी सदस्य हैं। यूएनओ के एक सौ तिरानवे सदस्य हैं तो इसके भी एक सौ तिरानवे सदस्य, 193 मेंबर्स हैं इसके। प्रतिवर्ष सितंबर में वार्षिक बैठक इसकी न्यूयॉर्क में आयोजित की जाती है। देखिए यहां पर दो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, आम सभा जनरल असेंबली की एनुअल मीटिंग जो होती है वो कब आयोजित की जाती है? In the month of September, यानी कि सितंबर के महीने में आयोजित की जाती है। कहां पर आयोजित की जाती है? न्यूयॉर्क। और न्यूयॉर्क कहां पर स्थित है? न्यूयॉर्क स्थित है यूएसए में, यानी कि अमेरिका में है। तो आप यहां पर बताएंगे इसकी वार्षिक बैठक सितंबर में होती है, कहां पर होती है? यूएसए में, न्यूयॉर्क में होती है। एक चीज का ध्यान रखिएगा, यूएनओ के जितने भी महत्वपूर्ण अंग हैं उन सभी अंगों के मुख्यालय जिनको हेडक्वार्टर्स कहा जाता है वो कहां पर रखे गए हैं? वो यूएसए में है, यानी कि अमेरिका में है। इसके अलावा शांति और सुरक्षा जैसे प्रश्नों पर निर्णय लेने, नए सदस्यों को प्रवेश देने तथा बजट पर निर्णय लेने के लिए दो तिहाई बहुमत की आवश्यकता होती है। टू थर्ड मेजोरिटी, दो तिहाई बहुमत का मतलब क्या है? Two third majority, two third majority की आवश्यकता होती है, दो तिहाई बहुमत की। अन्य जितने भी प्रश्न होते हैं उन पर साधारण बहुमत, यानी कि हम कह सकते हैं कि सिंपल मेजॉरिटी, सिंपल मेजॉरिटी में और टू थर्ड मेजॉरिटी में बहुत फर्क होता है। जो इंपॉर्टेंट मैटर्स होते हैं वहां पर तो टू थर्ड मेजॉरिटी चाहिए। इंपॉर्टेंट मैटर्स का मतलब क्या है? अगर शांति और सुरक्षा जैसे कोई इश्यूज हैं, कोई प्रश्न है, उन पर बात करनी है, नए सदस्यों को प्रवेश देना है। एक प्रश्न यहां पर आपसे पूछ लेते हैं, चलिए नए सदस्यों को प्रवेश देने की बात की गई है तो अंतिम सदस्य जो है वन नाइन्टी थर्ड, एक सौ तिरानवेवां सदस्य कौन सा है, जल्दी बता दीजिए।
वन नाइन्टी थर्ड मेंबर जो है यूएनओ का कौन बना है, जिसे कि सदस्यता देने के लिए कितने बहुमत की आवश्यकता पड़ी होगी? टू थर्ड मेजॉरिटी की आवश्यकता पड़ी होगी। इसके अलावा आप कह सकते हैं बजट, बजट भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई यूएनओ का बजट फाइनल करना है। एक देश का जब हम बजट फाइनल करते हैं हमारे देश में तो वो भी एक बहुत महत्वपूर्ण काम होता है। बिल्कुल मिस्टर नमन, आपका उत्तर सबसे पहला आया, आपने दक्षिण सूडान बताया है। भूपेंद्र, आपने भी दक्षिण सूडान बताया है। और भी दूसरे स्टूडेंट जो हैं वो दक्षिणी सूडान, जिसे हम साउथ सूडान कह सकते हैं, तो बिल्कुल ठीक बताया है, साउथ सूडान या दक्षिणी सूडान। साउथ सूडान, दक्षिणी सूडान जो है वो इसका एक सौ तिरानवेवा सदस्य है। तो उसको सदस्यता देने के लिए कितने मेजोरिटी की आवश्यकता पड़ी होगी? एग्जाम में अगर आप CUET का पेपर दे रहे हैं तो यहां से भी क्वेश्चन बन सकता है कि दक्षिणी सूडान को नए सदस्य के रूप में प्रवेश देने के लिए आम सभा में कितने बहुमत से इसको स्वीकृति प्रदान की गई। तो नाम तो दक्षिणी सूडान दे दिया, लेकिन कोई भी नया सदस्य बनेगा उसके लिए सेम एक ही फॉर्मूला होगा और वो होगा टू थर्ड मेजॉरिटी से नए सदस्यों को प्रवेश दिया जाता है। महासभा के अध्यक्ष को प्रत्येक वर्ष महासभा द्वारा एक वर्ष के लिए चुना जाता है। ध्यान रखिएगा इस चीज को भी। महासभा का अध्यक्ष जो होता है ना, वो हमेशा एक वर्ष के लिए चुना जाता है। जैसे ही मीटिंग होगी सबसे पहले महासभा के अध्यक्ष का चुनाव किया जाएगा। अब देखेंगे आप यहां पर 2021-22 में जिसने अध्यक्षता की वो कौन है, तो वो है मालदीव के विदेश मंत्री अब्दुल्ला शाहिद। कौन है भाई? मालदीव के विदेश मंत्री हैं अब्दुल्ला शाहिद, इनका नाम है। और ये कौन सा सत्र था? ये था छिहत्तरवां सत्र, सेवेंटी सिक्स्थ सेशन। सत्र का मतलब होता है सेशन, यानी कि छिहत्तरवां सत्र था। अभी तक छिहत्तर सत्र हुए हैं इसके, सेवेंटी सिक्स सेशंस हुए हैं। इसमें अभी जो 21-22 का सेशन था उसमें विदेश मंत्री किसके? मालदीव के, क्या नाम था? अब्दुल्ला शाहिद, इन्होंने इसकी अध्यक्षता की थी। प्रत्येक राष्ट्र का इसमें एक मत होता है, ये भी विशेष ध्यान रखिएगा। सदस्य तो प्रत्येक राष्ट्र इसमें पांच भेज सकता है, लेकिन जब वोटिंग होती है तो एक ही सदस्य जो होता है वो इसमें वोट कास्ट करता है, यानी कि एक देश का एक वोट होता है। सुरक्षा परिषद, जिसको हम सिक्योरिटी काउंसिल कहते हैं, सुरक्षा परिषद की जिम्मेदारी क्या है? शांति एवं सुरक्षा की जिम्मेदारी सुरक्षा परिषद पर है। इसकी सदस्य संख्या कितनी है? इसकी सदस्य संख्या है पंद्रह, जिसमें से पांच स्थायी और दस दस अस्थायी सदस्य होते हैं। पांच स्थायी सदस्य कौन से हैं? पिछली क्लास में बात कर चुके हैं, याद होगा आपको। अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और चीन, ये इसके पांच स्थायी सदस्य हैं। इन पांच स्थायी सदस्यों के पास में क्या होता है? वीटो पावर होती है, जिसे हम कहते हैं निषेधाधिकार की शक्ति। किसी भी मामले को अगर ना करना है तो एक भी देश कर देगा तो फिर वो प्रस्ताव ही पारित नहीं हो सकता। इसको कहते हैं वीटो पावर। तो वीटो पावर पांच देशों के पास में है और वो कौन-कौन से हैं? रूस, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस और चाइना। इनके पास में वीटो पावर है। एक प्रश्न यहां से फिर बनता है जो मैं आपसे पिछली बार भी पूछा था, शायद इस बार भी मैं पूछ लेता हूं, और वो है सबसे अधिक वीटो पावर का प्रयोग किसने किया है? जल्दी से बता दीजिएगा, पिछली बार तो आपने गलती की थी। सबसे अधिक वीटो पावर प्रयोग किसने किया है, यूज किसने किया है वीटो को सबसे अधिक बार? जल्दी से बता दीजिएगा। पिछली बार आप लोगों ने सबने गलत बताया था, लेकिन उम्मीद करता हूं पिछली बार चूंकि मैंने आपको सही बता दिया था तो इस बार तो आपका सही उत्तर आना ही चाहिए। मिस्टर कृष्णकांत रशिया बता रहे हैं और राजनंदिनी आप यूएसएसआर बता रही हैं। देखिए, जिन्होंने रशिया या यूएसएसआर लिखा है वो बिल्कुल ठीक है, क्योंकि पहले यूएसएसआर था जिसे हम सोवियत यूनियन, और वर्तमान समय में यही क्या बन चुका है, यही वर्तमान समय में रशिया है, क्योंकि यूएसएसआर तो खत्म हो चुका है। अब यूएसएसआर की भूमिका, उसकी जिम्मेदारी किसको मिल चुकी है और वीटो पावर किसको दी जा चुकी है, वो रूस को दी जा चुकी है। सबसे अधिक बार रूस के द्वारा इसका प्रयोग किया गया, और कितनी बार? मोर देन 135 टाइम्स, 135 से अधिक बार, 135 से अधिक बार इसका प्रयोग किया गया है। ध्यान रखिएगा जरा। देखिए, हाल ही में पांच अस्थायी सदस्यों का चुनाव किया गया है। वो पांच अस्थायी सदस्य कौन-कौन से, देखिए जरा, अल्बानिया, ब्राजील, गैबॉन, घाना और संयुक्त अरब अमीरात, जिसको यूएई भी कहा जाता है, यूनाइटेड अरब अमीरात। ये है वो पांच सदस्य जिनको अस्थायी सदस्य के रूप में चुना गया है। अस्थायी सदस्य जिनका चुनाव प्रति दो वर्ष के लिए किया जाता है और एक सदस्य रेगुलर दूसरी बार सदस्य नहीं बन सकता। अल्बानिया पहली बार सुरक्षा परिषद में शामिल हुआ है। देखिए, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सा ऐसा देश है जो पहली बार यूएनएससी में आया है, क्योंकि यूएनएससी में जो 10 अस्थायी सदस्य होते हैं वो 10 अस्थायी सदस्य प्रति दो वर्ष के लिए चुने जाते हैं। तो ऐसा कौन सा मेंबर है, ऐसा कौन सा देश है जो फर्स्ट टाइम यूएसएस, सॉरी, जो फर्स्ट टाइम यूएनएससी में शामिल हुआ है, यूनाइटेड यूएनएससी में शामिल हुआ है, यानी कि जो संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद है उसमें जो शामिल हुआ है, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा वो है अल्बानिया। भारत 2021-22 के लिए सुरक्षा परिषद का सदस्य चुना गया था, पिछले क्लास में ये भी बताया था आपको। स्थायी सदस्यों को वीटो पावर प्राप्त है, ये भी बता चुका हूं। आर्थिक और सामाजिक परिषद क्या है, यानी कि इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल। तो इसके अंदर आप देखेंगे आर्थिक सामाजिक मुद्दों पर काम करना, पर्यावरण से संबंधित मुद्दों पर सिफारिश देना के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लक्ष्यों के कार्यान्वयन की भूमिका। लक्ष्यों के कार्यान्वयन का मतलब क्या होता है? जो एम्स हैं, जो गोल्स हैं, किसके? संयुक्त राष्ट्र संघ के, उन गोल्स को पूरा किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है, वो उद्देश्य पूरे हो रहे हैं अथवा नहीं हो रहे हैं, यह आर्थिक व सामाजिक परिषद का काम है। सदस्य कितने हैं इसके? चौपन सदस्य। लास्ट टाइम भी हमारी चर्चा हुई थी, 54 मेंबर्स हैं। और इनका चुनाव कितने वर्ष के लिए किया जाता है? तो ये चुने जाते हैं तीन वर्ष के लिए। तीन वर्ष के बाद में इनकी जगह पर नए सदस्यों का चुनाव कर लिया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जून 1945 में इसकी स्थापना हुई थी और अप्रैल 1946 से इसने अपना काम करना शुरू किया था। कहां पर है ये एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पूछा गया है, अब भी पूछा जा सकता है। यानी कि इसका हेडक्वार्टर कहां है, बताइए जल्दी जरा। कहां से अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय काम करता है, हेडक्वार्टर कहां है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का? सदस्य इसके कितने होते हैं अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के? पंद्रह होते हैं, यानी कि पंद्रह न्यायाधीश होते हैं। नौ वर्ष का कार्यकाल होता है। दलबीर भंडारी भारत की तरफ से लगातार दूसरी बार अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश चुने गए हैं। तो ये अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, बिल्कुल ठीक बताया अनुराग आपने, हेग। और ये हेग कहां पर है? ये है नीदरलैंड, ये है नीदरलैंड्स में। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय से संबंधित थी। सचिवालय महासचिव प्रशासनिक अधिकारी होता है जिसका चुनाव सुरक्षा परिषद की, जिसका चुनाव सुरक्षा परिषद यूएनएससी की सिफारिश पर महासभा द्वारा होता है और कितने वर्ष के लिए होता है? पांच वर्ष के लिए किया जाता है। सेक्रेटरी जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर होता है who is elected by General Assembly on the recommendation of Security Council for Security Council for five years, पांच सालों के लिए चुना जाता है इसको। एंटोनियो गुटेरेस वर्तमान महासचिव है। कहां से है एंटोनियो गुटेरेस, जल्दी से बता दीजिए, जिसको भी पता है बताएं जरा, कौन सा देश है जिसको कि रिप्रेजेंट कर रहे हैं एंटोनियो गुटेरेस? तो एंटोनियो गुटेरेस का कार्यकाल दूसरी बार है, ये पहला कार्यकाल ये पूरा कर चुके हैं, सेकंड टाइम के लिए एक बार फिर आए हैं। और सेकंड टाइम में इनका कार्यकाल कब खत्म हो रहा है आप देख सकते हैं, इकतीस जनवरी 2026 तक इनका कार्यकाल रहेगा। जनवरी, एक जनवरी 1922 में ये चुने गए हैं और 31 जनवरी नहीं बल्कि दिसंबर तक, कब तक रहेगा इनका कार्यकाल? 31 दिसंबर 2026 तक इनका कार्यकाल रहेगा और 1 जनवरी 2022 को ये चुने गए हैं। बिल्कुल पुर्तगाल राइट है। कौन सा देश है? तो ये है पुर्तगाल। एंटोनियो गुटेरेस कहां से आते हैं? पुर्तगाल से आते हैं। चलिए एक क्वेश्चन और पूछ लेता हूं आपसे।
भारत क्या, क्वेश्चन यह है कि क्या भारत का कोई व्यक्ति महासचिव बना है आज तक? जल्दी से बताइएगा जरा। और ये एंटोनियो गुटेरेस जो है वो नौवे, नौवे महासचिव हैं, नाइन्थ, नौवे महासचिव है। क्वेश्चन आपसे पूछा है क्या भारत का भी कोई व्यक्ति जो है अभी तक महासचिव बना है क्या? नमन आपने नो लिखा है, ऋतु पूनम आपने लिखा है नहीं, मनीष आपने लिखा है यस, बाकी ज्यादातर विद्यार्थी नो लिख रहे हैं। पता है क्यों? क्योंकि जितने भी ताकतवर देश हैं उन देशों से कोई भी महासचिव नहीं बनता है, कोई भी नहीं बनता है। शशि थरूर महासचिव नहीं थे मिस्टर भूपेंद्र, शशि थरूर जो थे वो महासचिव नहीं थे। भारत का एक भी महासचिव नहीं बना है, ना ही अमेरिका का बना है, ना ही रूस का बना है, किसी भी ताकतवर देश का कोई भी महासचिव नहीं बना है आज तक। सबसे पहले जैसे कि आपने पिछली बार मैंने आपको बताया था नॉर्वे से थे, कौन थे? ट्राइगवली। फिर डेग हैमरशोल्ड दूसरे महासचिव थे, वो कहाँ से थे? स्वीडन से थे। यू थांट तीसरे महासचिव थे, कहाँ से थे वो? म्यांमार से थे। ठीक इसी प्रकार से अन्य महासचिव जितने भी रहे हैं वो सभी महासचिव किसी न किसी सामान्य देश से या छोटे देश से ही रहे हैं, किसी बड़े देश से, शक्तिशाली देश से महासचिव नहीं बनाया जाता है। देखिए न्यास परिषद स्टैब्लिशमेंट, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1945 में हुई थी। न्यास क्षेत्र संयुक्त राष्ट्र संघ के न्यास परिषद द्वारा एक प्रशासनिक प्राधिकरण के तहत रखा गया एक गैर स्वशासित क्षेत्र है, इसको गैर स्वशासित क्षेत्र कहा जाता है। Trust, trustees placed under an administrative authority by the Justice Council of the United Nations. It is a non autonomous region, यानी कि ये गैर स्वशासित क्षेत्र का मतलब ये है कि किसी देश के द्वारा इसको नहीं चलाया जा रहा है, गैर स्वशासित क्षेत्र है ये। एक नवंबर उन्नीस सौ चौपन, एक नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को, फर्स्ट ऑफ नवंबर 1994 को इसको समाप्त कर दिया गया। एक नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को, एक नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को इसको समाप्त कर दिया गया था। करेक्ट। चलिए अब यहां पर जो है आप ये जो एक चार्ट देख रहे हैं, ये चार्ट आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप इसमें देख रहे हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ के विभिन्न अंगों के बारे में यहां पर बताया गया है। मैं कुछ महत्वपूर्ण अंग हैं जिनकी चर्चा यहां पर कर रहा हूं। देखिए सबसे पहले तो आप यहां पर जो देख रहे हैं वो है सुरक्षा परिषद। यहां पर आप क्या देख रहे हैं? सुरक्षा परिषद को देख रहे हैं, यूएनएससी जिसको कहा जाता है।
यूएनएससी, सुरक्षा परिषद। सुरक्षा परिषद के बारे में जितनी जानकारी है वो तो आपको पहले से ही दी जा चुकी है। सुरक्षा परिषद के बारे में जितनी भी जानकारी है वो आपको पहले ही दी जा चुकी है। इसके अलावा आप यहां पर जो देख रहे हैं ये अंक, ये है आम सभा, जिसको जनरल असेंबली कहते हैं। आम सभा, जनरल असेंबली। फिर आप देखिए इस तरफ ये है सचिवालय, सचिवालय, सेक्रेटरिएट। उसके बाद में आप यहां पर देखेंगे आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल। और इधर नीचे देखिए यहां पर क्या है, न्यासिता परिषद। ये क्या है, न्यासिता परिषद, न्यासिता परिषद यानी कि ट्रस्टीशिप काउंसिल। अब यहां देखिए इनका कलर चेक कीजिए जरा, ये जो कलर है ना वो सबका किसका है, यहां पर आप देख सकते हैं ये जो कलर है वो सबका एक ही जैसा है। एक ही जैसे कलर का मतलब क्या है, एक ही जैसे कलर का मतलब है ये वो मुख्य अंग है संयुक्त राष्ट्र संघ के, क्योंकि बुक के अंदर जब आप इस चार्ट को देख रहे होंगे तो आप कहीं ना कहीं समझते समय ये सोचेंगे कि भाई ये अंग जो है वो इस जो जुड़े हुए हैं वो जुड़े हुए किस प्रकार से है, ये जो तीर के निशान दिए गए हैं या किस बात को इंडिकेट कर रहे हैं, तो ये समझना जरूरी है। बाकी तो इनके अंदर जितने भी छोटे-छोटे अंग और भी दिए गए हैं जो इसकी एजेंसियां हैं, अभी हम उनकी भी चर्चा करेंगे। तो यहां पर आप देखिए कि ये जो ब्लू कलर दे रखा है ना, लाइट ब्लू कलर, इस लाइट ब्लू कलर के अंदर सारे मुख्य अंग है, जिसके अंतर्गत मैंने आपको यहां पर आम सभा, ये देखिए आम सभा, सुरक्षा परिषद, फिर उसके बाद में आप सचिवालय देख रहे हैं, फिर उसके बाद में आप यहां पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय देख रहे हैं, फिर आप यहां पर इकोनॉमिक एंड सोशल जस्टिस देख रहे हैं, आर्थिक और सामाजिक परिषद तो चलिए यहीं पर हो गया। फिर आप यहां पर जो है वो न्यासिता परिषद देख रहे हैं। अब ये जो इसके मुख्य अंग हैं, इन मुख्य अंगों के साथ साथ जो आप अंग देख रहे हैं वो अंगों अंगों के बारे में थोड़ा सा आपको शॉर्ट में ही बताऊंगा। देखिए यहां पर सहायक निकाय है, यहां पर संबद्ध संगठन है, इसके नीचे आप कार्यक्रम और कोष, व्यापार और विकास सम्मेलन देख रहे हैं। आप यहाँ पर विशेष कार्यों के लिए आयोग देख रहे हैं, जो अलग अलग कार्यों के लिए आयोग गठित किए जाते हैं। यहाँ पर क्षेत्रीय आयोग देख रहे हैं आप भिन्न भिन्न प्रकार के। यहाँ पर अन्य इकाइयां देख रहे हैं जिसमें आप मानवाधिकार आयोग वगैरह देख रहे हैं। यहाँ विशेष एजेंसियां हैं जिसमें कि आप अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन जिसको आईएलओ कहा जाता है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, इसी प्रकार से यूनेस्को है, यहाँ WHO है। ये वो प्रमुख अंग हैं, प्रमुख इकाइयां हैं, इसकी प्रमुख हम कह सकते हैं इसकी एजेंसीज हैं जिनको आप यहां पर देख रहे हैं। अब ये देखिए तीर का निशान, सबसे पहले यहां पर आम सभा को देखिए, ये है ना, ये ये आपको यहां पर बिल्कुल बीच में आम सभा दिख रही है और आम सभा आप सभी जानते हैं कि इसका सबसे महत्वपूर्ण अंग है, इसलिए आप सभी तीर के निशान आम सभा की तरफ आते हुए देख रहे हैं। देखिए ये अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का तीर का निशान इस तरफ आ रहा है, एक अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का तीर का निशान कहां जा रहा है, सुरक्षा परिषद की तरफ जा रहा है। तो ये दो महत्वपूर्ण अंग हैं, इसलिए आप देख रहे हैं कि ये सारे जो अंग हैं, इन अंगों का केंद्र क्या है, एक तो आम सभा और एक सुरक्षा परिषद है। क्योंकि सुरक्षा आम सभा की तरफ देखिए जितने भी अंग हैं, ये तीर के निशान सबके सब आम सभा की तरफ आ रहे हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए। तो इसका मतलब क्या हो गया, ये हो गया इसका सेंटर, ये हो गया इसका केंद्र। देखिए ये संयुक्त राष्ट्र संघ की कुछ प्रमुख एजेंसीज हैं, इनके बारे में बता देता हूं मैं आपको। ये है विश्व स्वास्थ्य संगठन, जिसको हम वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं, जिसको शॉर्ट में डब्ल्यू एच ओ कहा जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ विकास कार्यक्रम, यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम जिसको कहा जाता है, यूएनडीपी जिसको कहा जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ मानवाधिकार आयोग, United Nations Human Rights Commission जिसको कहा जाता है, और शॉर्ट में इसको क्या कहा जाता है, यूएनएचआरसी। ये है United Nations Human Rights Commission. इसी तरह से संयुक्त राष्ट्र संघ शरणार्थी आयोग है, जिसको हम United Nations High Commission for Refugees, refugee का मतलब होता है शरणार्थी। शरणार्थियों के लिए भी एक कमीशन बना रखा है, क्योंकि शरणार्थियों की समस्या दुनिया की सबसे बड़ी समस्याओं में से वर्तमान समय में देखी जा रही है। इसके अलावा है संयुक्त राष्ट्र संघ बाल कोष, जिसको यूनिसेफ कहा जाता है, जिसको हम चिल्ड्रेन फंड कहते हैं। देखिए यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रेंस फंड, बच्चों के लिए कोष बनाया गया है, बाल कोष कहा जाता है इसको। संयुक्त राष्ट्र संघ शैक्षिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन, जिसको हम United Nations Educational Social and Cultural Organisation कहते हैं, और शॉर्ट में यूनेस्को जिसको कह करके पुकारा जाता है। अब देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ में जो सुधारों की बात हुई थी, सुधारों की जो मांग उठी थी, उन सुधारों की मांग के पीछे कारण क्या थे, क्यों संयुक्त राष्ट्र संघ में सुधार की बात की जा रही थी, तो इसको जरा सा देखिएगा आप। Reforms in the United Nations after the Cold War. अब आप सभी जानते हैं कि कोल्ड वॉर जो है वो 1945 से लेकर के 1991 तक चला था। इस दौरान संयुक्त राष्ट्र संघ की भूमिका को भी चेक किया गया। क्या संयुक्त राष्ट्र संघ अपनी भूमिका को प्रॉपर तरीके से निभा पा रहा है, क्या वो अपनी ड्यूटीज जो है उनको ढंग से कर पा रहा है, क्या उसमें सुधार की कोई आवश्यकता है। तो ऐसा देखा गया कि संयुक्त राष्ट्र संघ में जो पांच इसके स्थायी सदस्य हैं वो अपनी एक तरह से मनमानी करते हैं, उनके पास जो वीटो पावर है एक तरह से उसका मिसयूज होता है। तो संयुक्त राष्ट्र संघ में सुधार की मांग लगातार समय समय पर उठती रही है। जैसा कि आप देख सकते हैं, बदलते परिवेश में जरूरतों को पूरा करने के लिए किसी भी संगठन, बदलता परिवेश जो है, मतलब जो बदलता समय है, उस बदलते समय में जरूरतों को पूरा करने के लिए किसी भी संगठन में सुधार और विकास की आवश्यकता होती है। मतलब समय के साथ साथ उसमें सुधार होना चाहिए, उसका विकास होना चाहिए। यही कारण है कि संयुक्त राष्ट्र संघ में सुधार की मांग हुई है। In order to meet the needs in the changing environment. देखिए, नीड्स जो हमारी है, हमारी जो आवश्यकताएं हैं, जो हमारा चेंजिंग एनवायरनमेंट है, इनकी जो बदलता हुआ वातावरण है उसके अंदर any organisation needs to reforms and evolve. This is the reason why the demand of reforms in the United Nation is continuously rising. लगातार ये मांग उठी है कि संयुक्त राष्ट्र संघ में सुधार होना चाहिए। संयुक्त राष्ट्र संघ के सामने दो प्रकार के सुधारों का मामला है। पहला है संगठन की बनावट और इसकी प्रक्रियाओं में सुधार, यानी कि इसकी बनावट जो है, इसका जो ढांचा है और इसका जो काम करने का तरीका, इसकी जो प्रक्रिया है, उसमें सुधार होना चाहिए। और दूसरा है इसके न्यायाधिकार में आने वाले मुद्दों की समीक्षा। न्यायाधिकार का मतलब जो इसके पास जस्टिस पावर है, पूरी दुनिया को एक तरह से जस्टिस यानी कि न्याय प्रदान करने का काम करता है। तो ये दो ऐसे महत्वपूर्ण बिंदु है जहां सुधार की आवश्यकता को महसूस किया गया है। There are two types of reforms in front of the United Nations. एक तो है इंप्रूविंग द स्ट्रक्चर, इंप्रूव करना स्ट्रक्चर को, यानी कि इसके ढांचे को, of the organisation and its process, काम करने का तरीका। इसके अलावा रिव्यूइंग, रिव्यू करना मतलब वापस देखना, the issue coming under the jurisdiction of the organisation, यानी कि इसका जो जुरिस्डिक्शन है, उसका जो न्यायाधिकार है, वो कहां तक सीमित होना चाहिए। लगभग सभी देश सहमत हैं कि दोनों तरह के सुधार इसमें आवश्यकता है, यानी कि लगभग दुनिया के जितने भी देश हैं वो सभी ये चाहते हैं कि इसमें ये सारे सुधार होने ही चाहिए।
सुरक्षा परिषद में सुधार को लेकर के देखिए, सुरक्षा परिषद की सदस्य संख्या में बदलाव की मांग निरंतर उठी है। एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका के विकासशील देशों की यह मांग है कि सुरक्षा परिषद में सुधार होना चाहिए। देखिए, यहाँ पर एक प्रश्न बनता है जो कि मैं आपसे पूछ रहा हूं, और वो ये है कि हम सभी जानते हैं कि अगर हम बात यूएनएससी की करते हैं जिसके पंद्रह सदस्य हैं, कितने सदस्य हैं? पंद्रह सदस्य। लेकिन मैं यहां पर पांच सदस्यों की जो बात कर रहा हूं जो कि इसके स्थायी सदस्य हैं, वो है अमेरिका, अमेरिका यानी कि यूएसए, इसके अलावा रसिया यानी कि रूस, UK United Kingdom, United Kingdom Britain कह लीजिए, यूनाइटेड किंगडम या फिर ब्रिटेन कह लीजिए, इसके अलावा फ्रांस, फ्रांस और चीन। अब यहां पर जरा आप ये बताइए, एक प्रश्न जो मैं आपसे पूछ रहा हूं कि एशिया को रिप्रेजेंट कौन कर रहा है? जल्दी से बताइए जरा, एशिया को रिप्रेजेंट कौन कर रहा है? जो पांच देश हैं, इन पांच देशों में से एशिया को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, कौन एशिया का प्रतिनिधित्व कर रहा है? मात्र इकलौता एक देश जो है वो एशिया को रिप्रेजेंट करता हुआ दिखाई दे रहा है और वो है चाइना, यानी कि चीन जो है वो एशिया को रिप्रेजेंट कर रहा है। हालांकि मैंने पिछली बार भी बताया था, जहां तक मुझे याद आ रहा है, कि यूएसएसआर जो है ना, जिसको हम रसिया कहते हैं, ये ये थोड़ा यूरोप को थोड़ा एशिया दोनों को ही रिप्रेजेंट करता है, दोनों का ही प्रतिनिधित्व कर रहा है, लेकिन मुख्य रूप से तो ये यूरोप का प्रतिनिधित्व कर रहा है। मात्र एक देश है और वो है चीन। ठीक है, फ्रांस किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? यूरोप को। यूके यूनाइटेड किंगडम किसको? यूरोप को। फिर दो देश तो हो गए यूरोप की तरफ से। अमेरिका को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है? मात्र एक देश कर रहा है, यूएसए। हालांकि अमेरिका जो है वो दो महाद्वीपों के अंदर बटा हुआ है, एक है उत्तरी अमेरिका, एक है दक्षिणी अमेरिका। तो ये जो है वो उत्तरी अमेरिका को प्रतिनिधित्व प्रदान कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है। कौन? यूएसए। तो दक्षिणी अमेरिका का तो कोई देश ही नहीं है, दक्षिण अमेरिका की तरफ से कोई नहीं है। क्या अफ्रीका है यहां पर? अफ्रीका भी नहीं दिखाई दे रहा है। तो अब आप यहां पर देखिए कि एक तो एशिया से डिमांड उठ रही है, एक अफ्रीका से डिमांड उठ रही है और एक लैटिन अमेरिका से उठ रही है, जिसको हम दक्षिणी अमेरिकन देश कहेंगे। ये लगातार मांग कर रहे हैं कि इसके ढांचे में सुधार होना चाहिए, अर्थात स्थायी सदस्यों की संख्या क्या होनी चाहिए? बढ़नी चाहिए, इंक्रीज होनी चाहिए। ये सदस्य संख्या कम है, मात्र पांच ऐसे देश हैं जो कि अपनी मनमानी कर रहे हैं एक तरह से, वे जो चाहते हैं उसी प्रकार से संयुक्त राष्ट्र संघ अपने निर्णय लेता, अपने डिसीजन लेता है।
संयुक्त राष्ट्र संघ के बजट की जुड़ी प्रक्रियाओं व प्रशासन में सुधार। अब इसमें देखिए कौन डिमांड कर रहा है, अमेरिका कर रहा है और पश्चिमी देश कर रहे हैं। ये डिमांड जो है वो यूरोप के देश कर रहे हैं, स्पेशली अमेरिका और पश्चिमी यूरोप का मतलब सारे विकसित देश हो गए। ये डिमांड विकसित देशों की तरफ से उठ रही है, विकसित देश। और वो क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ का एक तो बजट जो है ना, उस बजट का ढांचा बदलना चाहिए, बजट की जुड़ी प्रक्रियाओं व प्रशासन में इसमें बदलाव आना चाहिए। तो एक चीज जरा समझिएगा, और एग्जाम में एक क्वेश्चन भी बिल्कुल पोल आएगा भाई, इतना जल्दी मत कीजिए, पोल भी आ जाएगा, समय है अभी। तो देखिए यहां पर जो है वो दो प्रकार की मांग उठी। पहला तो इसके ढांचे में बदलाव होना चाहिए, ये मांग कौन से देश कर रहे हैं, एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका कर रहे हैं। दूसरी मांग कौन सी उठ रही है, दूसरी मांग उठ रही है कि इसके बजट में बदलाव होना चाहिए, बजट की जो प्रक्रिया है उसमें चेंज आना चाहिए और जो इसका प्रशासन है उसमें बदलाव आना चाहिए। ये डिमांड कौन कर रहे हैं, ये विकसित देश कर रहे हैं, खुद अमेरिका कर रहा है और खुद पश्चिमी देश भी इसमें शामिल है। तो दो अलग-अलग प्रकार की डिमांड है और दो अलग-अलग प्रकार के देश हैं जो कि डिमांड कर रहे हैं। अब देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ के न्यायाधिकार में अगर सुधार की बात करें, Reforming in the jurisdiction of the United Nations, तो आप यहां पर देखेंगे कि संयुक्त राष्ट्र संघ के न्यायाधिकार में सुधार की मांग करने वालों का मानना है कि संयुक्त राष्ट्र संघ शांति और सुरक्षा से जुड़े मिशनों में ज्यादा प्रभावकारी अथवा बड़ी भूमिका निभाए। रिपीट कर रहा हूं, देखिएगा जरा, संयुक्त राष्ट्र संघ के न्यायाधिकार में सुधार, इसका न्यायिक क्षेत्र कहां कहां तक होना चाहिए, कौन कौन से मामलों में यह हस्तक्षेप करे, यह है इसका न्यायाधिकार। क्या संयुक्त राष्ट्र संघ को हर किसी मामले में हस्तक्षेप करना चाहिए या कुछ मामले विशेष हो जहां पर संयुक्त राष्ट्र संघ हस्तक्षेप करे? जैसे एग्जाम्पल के तौर पर पाकिस्तान के अंदर हाल ही में कई प्रकार की ऐसी घटनाएं घटित हुई जिसको लेकर के हो सकता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ को इसमें कहीं इंटरफेयर की आवश्यकता पड़ती, जैसे कि उसकी अर्थव्यवस्था भयंकर तबाह हुई, श्रीलंका की अर्थव्यवस्था तबाह हुई, आर्थिक मंदी के दौर से पाकिस्तान गुजर रहा है, पाकिस्तान में कई बार अचानक सैनिक शासन आ जाता है। तो क्या ऐसी स्थितियों में संयुक्त राष्ट्र संघ को इसमें हस्तक्षेप करना चाहिए, क्या उसको इंटरफेयर करना चाहिए? तो संयुक्त राष्ट्र संघ के न्यायाधिकार में सुधार की मांग करने वाले जो है वो ये कह रहे हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ को जहां कहीं भी शांति स्थापित करने का मामला हो वहां बढ़ चढ़कर भाग लेना चाहिए, सुरक्षा जहां पर भी किसी की खतरे में पड़ रही हो वहां बढ़ चढ़ करके भाग लेना चाहिए। ये दो ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर संयुक्त राष्ट्र संघ का सबसे अधिक काम करना बनता है। Those seeking to reform the jurisdiction of the United Nations believe that the United Nations should play a more effective or larger role. उसका रोल अधिक इफेक्टिव होना चाहिए, अधिक लार्जर होना चाहिए।
Missions related to peace and security, यानी कि जहां सुरक्षा की बात हो और जहां पर शांति की बात हो। यह संगठन मानवीय भलाई तथा विकास जैसे कामों जैसे कि स्वास्थ्य, शिक्षा, पर्यावरण, जनसंख्या नियंत्रण, मानवाधिकार, लिंगगत न्याय तथा सामाजिक न्याय तक सीमित रहे। This organisation should be limited to works like human welfare, मतलब इसका कार्यक्षेत्र कहां तक होना चाहिए? जहां ह्यूमन वेलफेयर की बात आए, मानवाधिकार, मानव कल्याण, इसके अलावा health, education, environment, population control, human rights, gender justice and social justice, यहां यहां तक इसको सीमित रहना चाहिए, इतना ही काम करना चाहिए, इससे अधिक काम नहीं करना चाहिए। प्रक्रिया और ढांचे में सुधार में आप देखेंगे कि सन उन्नीस सौ बानवे में संयुक्त राष्ट्र संघ की आम सभा में एक प्रस्ताव स्वीकृत हुआ। प्रस्ताव में तीन मुख्य शिकायतों का जिक्र किया गया था। In 1992 a resolution was accepted in the General Assembly of the United Nations. ये देखिए नाम आया है जनरल असेंबली, क्योंकि ये काम किसका है? महासभा का। ये काम किसका है? आम सभा का। ये काम किसका है? जनरल असेंबली का है। क्योंकि जनरल असेंबली किसका काम करती है? जनरल असेंबली ब्रेन, मस्तिष्क का काम करती है, सोचना, विचार करना, नियम बनाना। तो उन्नीस सौ बानवे में, 1992 में a resolution was accepted in the General Assembly of United Nations. The resolution mentioned three main complaints. कौन कौन सी है वो देखेगा जरा। सुरक्षा परिषद अब राजनीतिक वास्तविकताओं की नुमाइंदगी नहीं करती है, यानी कि the Security Council no longer represents political, political, uh, realities. तो यहां जरा इसको समझिएगा कि सुरक्षा परिषद यूएनएससी जिसको हम कह रहे हैं, यूनाइटेड नेशंस की जो सिक्योरिटी काउंसिल है यूएनएससी, ये यूएनएससी जो है वो राजनीतिक वास्तविकताओं की नुमाइंदगी, नुमाइंदगी का मतलब क्या होता है? रिप्रेजेंटेशन, उसको लीड करना। अब ये जो है वो राजनीतिक मामलों में कम हस्तक्षेप कर रही है, कम नेतृत्व कर रही है। इसके फैसलों पर पश्चिमी मूल्यों के हितों की छाप होती है। बताइए पश्चिमी मूल्यों और उनके हितों की छाप क्यों दिखाई देती है? क्योंकि जो यूएनएससी है इसके अंदर मुख्य रूप से जो देश हैं वो है यूरोपियन, यूरोपियन देश जो हैं वो अधिक हैं, जिसमें आप फ्रांस, ब्रिटेन, अमेरिका, यूरोप के नक्शे कदम पर चलने वाला ही देश है। तो ये तीन देश और रूस, ये चार देश जो हैं वो एक तरह से यूरोपियन दृष्टिकोण को ही दर्शाते हैं। इसलिए अक्सर देखा जाता है कि इसके जो भी फैसले होते हैं उन फैसलों में यूरोप की छवि नजर आती है। हमेशा फैसले यूरोप के हित में देखे जाते हैं, कभी एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका के हित में इनके निर्णय नहीं देखे गए हैं।
ये बात उन्नीस सौ बानवे में जब यूएन जनरल असेंबली के अंदर मुद्दा उठा था कि इसमें सुधार की आवश्यकता क्यों है, तो वहां पर उठकर सामने आई थी। सुरक्षा परिषद में बराबर का प्रतिनिधित्व नहीं है, यानी कि सबको प्रतिनिधित्व नहीं मिल रहा है, जिसको हम सार्वभौमिक प्रतिनिधित्व कहेंगे। अच्छा बताइए जरा, सार्वभौमिक प्रतिनिधित्व, यूनिवर्सल रिप्रेजेंटेशन जो है वो संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा अंग देता है? जल्दी से बताइए, क्वेश्चन पूछ रहा हूं आपसे मैं, क्योंकि यहां पर सार्वभौमिक प्रतिनिधित्व मैंने बोला है। सार्वभौमिक प्रतिनिधित्व कौन सा अंग देता है संयुक्त राष्ट्र संघ का? कौन सा अंग है जल्दी से बता दीजिए जरा। संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा अंग है जो कि सार्वभौमिक प्रतिनिधित्व देता है? बिल्कुल विवेक आपने ठीक लिखा है, आम सभा, जनरल असेंबली। आम सभा क्यों प्रतिनिधित्व कर रहा है? क्योंकि आम सभा में, जनरल असेंबली में एक सौ तिरानवे सदस्य जो संयुक्त राष्ट्र संघ के हैं, जब भी कोई चुनाव होता है, जैसे कि मान लो यहां पर हम चुनाव की बात करें कि नए सदस्यों को प्रवेश देना है, नए सदस्यों को प्रवेश देना है, इस पर चुनाव हुए, कितना भाई? दो तिहाई बहुमत चाहिए, दो तिहाई बहुमत से निर्णय लिया जाएगा। तो इसका मतलब यह हो गया कि दो तिहाई बहुमत का मतलब वो एक सौ तिरानवे देश चुनाव में भाग लेंगे, उसमें से दो तिहाई सदस्य अगर कहेंगे कि हाँ इन इन देशों को आप नए सदस्य के रूप में शामिल कर सकते हैं, तभी वो शामिल होंगे। और एक सौ तिरानवे का अगर हम दो तिहाई निकालते हैं, मैं राउंड फिगर कर लेता हूं, एक सौ तिरानवे को दो सौ कर देता हूं, क्योंकि राउंड फिगर में आपको ये दो तिहाई बहुमत निकालना आसान हो जाएगा। दो सौ देश हैं मान लेते हैं दो मिनट के लिए, और दो तिहाई निकालना है तो दो सौ दूना कितना हो जाएगा चार सौ, और फिर तीन का भाग लगा दीजिए। तो अगर चार सौ में आप तीन का भाग लगाएंगे, क्योंकि मैंने राउंड फिगर कितना किया है दो सौ किया है, दो तिहाई निकालना है, तो ये हो गया चार सौ। और जब आप चार सौ में तीन का भाग लगाएंगे कितनी बार जाएगा? लगभग एक सौ तैंतीस देश, लगभग एक सौ तैंतीस देश। राउंड फिगर में हम एक सौ तीस कर देते हैं क्योंकि यहां बढ़ा देते हैं यहां घटा देते हैं। कम से कम एक सौ तीस देश जब कहेंगे तो एक सौ तीस देश तो बहुत बड़ी संख्या है, एक सौ तीस देश बहुत बड़ी संख्या है, यानी कि एक निर्णय के अंदर एक सौ तीस देश जहां कह रहे हैं कि इनको सदस्यता मिलनी चाहिए, वो सदस्यता मिल पा रही है। तो यहां पर ऐसा लगता है कि भाई जनरल असेंबली में तो सार्वभौमिक प्रतिनिधित्व है, लेकिन जब हम जब हम बात करते हैं यूएनएससी की, यानी कि सिक्योरिटी काउंसिल की, तो सिक्योरिटी काउंसिल में तो मात्र पांच देश, मात्र पांच देश निर्णय लेते हैं। पांच में से एक ने भी कह दिया नहीं तो नहीं। इसका मतलब इन पांच देशों की कितनी अहमियत हो गई, कितना इनकी इंपॉर्टेंस हो गई, ये जरा देखने की जरूरत है। There is no equal representation in the Security Council. Security Council में इक्वल रिप्रेजेंटेशन नहीं है, बराबर का प्रतिनिधित्व नहीं है। संयुक्त राष्ट्र संघ के ढांचे में बदलाव की इन बढ़ती हुई मांगों के मद्देनजर 1 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव कॉफी अन्नान, उस समय महासचिव कॉफी अन्नान थे जो कि घाना से थे। छोटा सा देश है घाना, घाना पता है कहां का देश है? अफ्रीका का देश है। तो कॉफी अन्नान चूंकि अफ्रीका से रिलेटेड थे, घाना का रिप्रेजेंटेशन कर रहे थे, इसलिए 1 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव कॉफी अन्नान ने एक जांच शुरू करवाई कि सुधार कैसे कराए जाए। मिसाल के तौर पर यही कि क्या सुरक्षा परिषद के नए सदस्य चुने जाने चाहिए। ये एक विषय रखा गया, एक कमेटी गठित की गई कि भाई आप जांच कीजिए और ये बताइए कि सुरक्षा परिषद में क्या और सदस्य आने चाहिए। तो आप यहां पर देखेंगे, in view of these increasing demands for change in the structure of the United Nations on January 1st, 1997, the security, the Secretary General United Nations Kofi Annan started an investigation on how to make reforms. For example, should new members of Security Council be elected? क्या नए सदस्यों का चुनाव होना चाहिए? इसके बाद के सालों में सुरक्षा परिषद की स्थायी और अस्थायी सदस्यता के लिए मानदंड सुझाए गए। मानदंड, स्टैंडर्ड जिनको कहा जाता है कि कुछ ऐसे स्टैंडर्ड्स होने चाहिए, कुछ ऐसे मानदंड होने चाहिए जिनके आधार पर हम सुरक्षा परिषद में नए सदस्यों को ले सकते हैं। इनमें से कुछ निम्नलिखित है, सुझाव आए वो देखिए जरा क्या है, अभी हम बात करेंगे। In the years of, uh, years that followed, criteria were suggested for the permanent and non permanent membership of the Security Council. Some of these are as follow. There were suggestions that a new member, एक नया मेंबर वो बन सकता है यूएनएससी का। किसमें सुधार की बात चल रही है? यूएनएससी में। यूएनएससी में चाहे उसको हम स्थायी सदस्य के रूप में लेना चाह रहे हैं, चाहे हम उसको अस्थायी सदस्य के रूप में लेना चाह रहे हैं, ये कुछ बातें होनी चाहिए, ये कुछ मानदंड रखे गए थे जिनके आधार पर लिया जाना चाहिए। वो एक बड़ी आर्थिक ताकत हो, should have great economic power, बड़ी सैन्य ताकत होना चाहिए, उसके पास बड़ी सेना हो, ताकतवर देश हो। संयुक्त राष्ट्र संघ के बजट में ऐसे देश का योगदान बहुत ज्यादा होना चाहिए, यानी कि the contribution of such a country should be more in the budget of the United Nation. इसके अलावा आबादी के लिहाज से बड़ा देश हो, आबादी के लिहाज से वो बड़ा देश हो, जिसकी जनसंख्या ज्यादा हो। ऐसा देश जो लोकतंत्र और मानवाधिकारों का सम्मान करता हो। A country that respects democracy and human rights. यह देश ऐसा हो जो कि भूगोल, अर्थव्यवस्था और संस्कृति के लिहाज से विश्व की विविधता की नुमाइंदगी करता हो। यानी कि उस देश के अंदर भौगोलिक विविधता हो, सांस्कृतिक विविधता हो, धार्मिक विविधता हो। विविधता का मतलब डाइवर्सिटी होता है, अलग-अलग प्रकार के लोग हो, अलग-अलग प्रकार की भौगोलिक परिस्थितियां हो, ये सब उस देश के अंदर होना चाहिए। This country should be such that it represents the diversity of the world in terms of its geography, economy and culture. एक सवाल देखिए, आप बार-बार मेरे को कह रहे थे कि सर सवाल सवाल सवाल, मतलब आप पोल की बात कर रहे थे, तो क्या बीच-बीच में आपसे जो प्रश्न पूछे गए थे वो पोल जैसे प्रश्न नहीं थे क्या? लास्ट क्वेश्चन, उसके बाद मैं आपको पोल स्टार्ट करवा देता हूं। क्वेश्चन आपके सामने क्या है देखिए, कौन सा ऐसा देश है जो ये सारी की सारी जो बातें यहां पर बताई गई है उन पर खरा उतरता है? कौन सा देश है? निशा सुथार ने, मैंने प्रश्न पूछा उससे पहले उत्तर दे डाला, वेरी गुड, और आपका उत्तर भी बहुत सही आया है, that is India, यानी कि भारत। प्रश्न आपसे पूछा कि भाई ऐसा कौन सा देश जो कि ये सारी की सारी जो यहां पर शर्तें रखी गई है उनको पूरा करता है, और सबसे पहला उत्तर आया निशा सुथार की तरफ से, वो था भारत। स्टडी बॉय ने इंडिया लिखा है, राजनंदिनी कुमारी इंडिया लिख रही है, विवेक भारत बता रहे हैं। सो, बहुत बढ़िया। देखिए करेक्ट आंसर यही था कि भारत इन सभी को पूरा कर रहा है। भारत दुनिया की सबसे बड़ी जनसंख्या वाला देश भी है, क्योंकि यहाँ जनसंख्या भी एक आधार था। भारत की भौगोलिक स्थिति, सांस्कृतिक विविधता, ये सब जो है वो डाइवर्सिटी वाली है, विविधता वाली है। भारत एक सैनिक ताकत भी है। भारत धीरे धीरे दुनिया की पांचवी अर्थव्यवस्था भी बन चुका है। तो सब कुछ है भारत में। इस आधार पर तो भारत को संयुक्त राष्ट्र संघ का स्थायी सदस्य बना दिया जाना चाहिए था, जो कि अभी तक नहीं बनाया गया है। चलिए अब ले लेते हैं पोल। ये लीजिए, पोल की डिमांड बड़ी बेसब्री से हमारे स्टूडेंट कर रहे हैं, तो ले ही लेते हैं अब आपके कुछ प्रश्न। देखिए 2021-22 में संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा की अध्यक्षता किसने की थी? हु। पोल स्टार्ट भी कर देते हैं, ये लीजिए आपका समय स्टार्ट कर देते हैं।
Who presided over the General Assembly of the United Nations in 2021-22? And options are Abdullah Hamid, Abdullah Shahid, Abdul Gayoom और नरेंद्र मोदी। ये है आपके सामने चार ऑप्शन और सभी ने बहुत फास्टली उत्तर देना स्टार्ट कर दिया है। देखते हैं कि समय आपका जब तक समाप्त हो तब तक कितने प्रतिशत उत्तर आता है, कितने स्टूडेंट सही उत्तर देते हैं। सही उत्तर है आपका बी, और चेक कर लेते हैं बी कितने विद्यार्थी दे रहे हैं। 89.29% स्टूडेंट्स जो हैं वो सही उत्तर दे रहे थे और सबसे पहले उत्तर दिया अंतिमा पारिक ने, फिर राजनंदिनी कुमारी ने, फिर सवाई गोदारा ने, फिर विवेक शर्मा ने, उसके बाद आशा और लास्ट में है भूपेंद्र। कॉन्ग्रेचुलेसन स्टूडेंट्स, आप सभी ने सही उत्तर दिया। इसके लिए अभी अभी हमने बात की थी कि अब्दुल्ला शाहिद जो कि कहां से हैं, कौन से देश से हैं, मालदीव। मालदीव के क्या हैं ये, विदेश मंत्री, मालदीव के विदेश मंत्री हैं ये, जिनको कि 2021-22 का जो सेशन हुआ है उस सेशन के लिए क्या बनाया गया है, अध्यक्ष। किसका, जनरल असेंबली का। संयुक्त राष्ट्र संघ की आम सभा की मीटिंग किस महीने आयोजित की जाती है? In which month the meeting of the General Assembly of the United Nations is held? यहां पर भी आपका समय स्टार्ट कर देते हैं। लीजिए, ये समय स्टार्ट हुआ। क्या वो जनवरी का महीना है, वो सितंबर है, वो अगस्त है या फिर वो नवंबर है? जल्दी से बता दीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, सिमरान खान विदेश मंत्री बताया आपने, करेक्ट बताया है। प्रश्न आपके सामने है, संयुक्त राष्ट्र संघ की आम सभा की मीटिंग किस महीने आयोजित की जाती है? In which month of in which month the meeting of the General Assembly of United Nations is held? Is it January, is it September, is it August और नवंबर? और राइट आंसर जो है आपका बी है, सितंबर। इस बार भी बी उत्तर है। देखते हैं 96% स्टूडेंट्स ने बी उत्तर दिया है। सबसे ऊपर प्रदीप कुमार आ रहे हैं, फिर आ रहे हैं महेश सुथार, फिर आ रहे हैं कृष्णकांत, उसके बाद स्टडी बॉय, then Malaram और फिर आ रहे हैं नीतू कंवर, नीतू कंवर। ओके स्टूडेंट्स, बहुत बढ़िया, आपने सही उत्तर दिया है। सितंबर यानी कि सितंबर जो है वो इसका सही जवाब है। आम सभा की मीटिंग प्रतिवर्ष एक बार आयोजित होती है, ये ध्यान रखिएगा, प्रतिवर्ष एक बार। और वो कब होती है? वो होती है सितंबर में। लेकिन इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि इसकी इमरजेंसी मीटिंग कभी भी बुलाई जा सकती है।
इमरजेंसी मीटिंग कभी भी बुलाई जा सकती है, एनी टाइम। इमरजेंसी मीटिंग का मतलब समझते हैं आपातकालीन। अचानक ऐसी जरूरत पड़ जाए कि किसी एक मुद्दे पर चर्चा करनी है और हमें इमरजेंसी मीटिंग की आवश्यकता है, तो इसकी इमरजेंसी मीटिंग किसी भी वक्त बुलाई जा सकती है, ये ध्यान रखिएगा। Now the next question is, 2021-22 में संयुक्त राष्ट्र महासभा की कौन से सत्र आयोजन किया गया था? यानी कि संयुक्त राष्ट्र महासभा का कौन सा सत्र था वो? In in which month the meeting of the, sorry, यहां पर जो है वो आपका इंग्लिश का क्वेश्चन पिछला वाला रिपीट हो गया है, ये नहीं है। 2021-22 में संयुक्त राष्ट्र संघ की कौन से सत्र का आयोजन किया गया था? विच सेशन, विच सेशन? तो यहां पर आपके सामने सही उत्तर क्या होगा बताओ? ए छिहत्तरवा, पचहत्तरवा, चौहत्तरवा या फिर तिहत्तरवा। तो सही उत्तर होगा ए, राइट आंसर है ए। चेक करते हैं ए कितने स्टूडेंट बता रहे हैं। 93% स्टूडेंट जो है वो ए की तरफ गए हैं। कृष्णकांत टॉप कर रहे हैं, राजनंदिनी कुमारी है, उसके बाद अशोक कुमार है, फिर भूपेंद्र है, उसके बाद निशा सुथार है और उसके बाद माला राम है। तो स्टूडेंट्स बहुत बढ़िया, आपने सही उत्तर दिया है भाई। छिहत्तरवा सत्र, छिहत्तरवें सत्र का मतलब क्या है? विच सेशन, कौन सा सेशन था ये? तो अभी तक जो जो इसके आम सभा की मीटिंग्स हुई है उनमें ये छिहत्तरवीं मीटिंग थी। 1945 में यूएनओ की स्थापना हुई थी। 1945 में यूएनओ की स्थापना हुई थी। इस दृष्टिकोण से अगर प्रतिवर्ष एक मीटिंग बुलाई जाती है तो आप देखिए कितनी मीटिंग्स होनी चाहिए। अगर हम सेशन वाइज देखें, एनुअल ईयर वाइज देखें, तो 45 से लेकर के 2000 तक तो कितने साल हो गए? 55 हो गए। और उसके बाद 2023, अभी सितंबर आएगा तो 22 को जोड़ लीजिए, तो 5 और 2 7 होते हैं, 2 और 5 7 होते हैं, 77। मीटिंग अभी कितनी हुई है? छिहत्तरवीं हुई है, छिहत्तरवा सेशन हुआ है। और अब सतहत्तरवा सेशन जो होगा वो होगा 2023 में। 2023 में जब सितंबर का महीना आएगा। अभी तक 2023 का सितंबर नहीं आया है, तो जैसे ही सितंबर का महीना आएगा इसका सतहत्तरवा सत्र हो जाएगा। कब? 2023 में, ठीक है ना। तो एनुअल एक मीटिंग हो रही है, आप यहां पर देख सकते हैं। अच्छा भाई, साधारण सा क्वेश्चन आ गया है। संयुक्त राष्ट्र संघ का दिवस जो होता है ना, संयुक्त राष्ट्र दिवस जिसे कहते हैं, वो कब मनाया जाता है? और ये लास्ट क्वेश्चन ही होगा आपका आज का। पोल स्टार्ट कर देते हैं। क्या वो 24 अक्टूबर है, क्या वो 27 अक्टूबर है, क्या वो 5 जून है या फिर 21 जून है? The United Nation Day is celebrated on.
इसका उत्तर तो हंड्रेड परसेंट सही आएगा, मुझे पता है, गलत तो कोई देगा ही नहीं। फिर भी अगर किसी ने गलत दे दिया तो बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि बहुत आसान सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपसे पूछा गया संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? चौबीस अक्टूबर, सत्ताईस अक्टूबर, पांच जून या फिर इक्कीस जून। राइट आंसर आपका क्या है? ए, चौबीस अक्टूबर को। चेक करते हैं कितने स्टूडेंट चौबीस अक्टूबर बता रहे हैं। छियानवे, फिर भी लगभग तीन से चार परसेंट स्टूडेंट गलत गए हैं। राजनंदिनी ने एक बार फिर से टॉप किया है, उसके बाद भूपेंद्र है, उसके बाद सिमरान खान है, उसके बाद में कृष्णकांत है, फिर अंतिमा पारिख है और लास्ट में मालाराम है। तो कॉन्ग्रेचुलेशन स्टूडेंट्स, सही उत्तर चौबीस अक्टूबर है, क्योंकि चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को यूएनओ की स्थापना हुई थी, स्टेब्लिशमेंट ऑफ यूएनओ था, इसलिए हम ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर अक्टूबर को जो है वो इसका स्थापना दिवस मनाते हैं। तो स्टूडेंट्स आज की इस क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं, लेकिन स्पेशल अनाउंसमेंट, कल की जो हमारी क्लास होगी बारह बजे, वो होगी ड्रीम हंड्रेड सीरीज की। तो ड्रीम हंड्रेड सीरीज की अगली क्लास जिसके अंदर हम पढ़ रहे हैं अभी सत्ता के समकालीन केंद्र, जो पहले सत्ता के वैकल्पिक केंद्र हुआ करता था, इस बार चैप्टर का नाम बदला हुआ है। दूसरा चैप्टर है ये विश्व राजनीति की किताब का है, जुड़ना मत भूलिएगा उसके अंदर, और अपने दूसरे मित्रों को भी बता दीजिएगा कि ड्रीम हंड्रेड सीरीज में ये क्लास कल बारह बजे होने वाली है। ढेर सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के साथ में होगी। आज की तरह आपको इतना इंतजार नहीं कराऊंगा। मिलते हैं कल की क्लास में। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद।